हेलो साथियों नमस्कार, AK online class में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं सर आप लोगों के भी साथियों T G T P G T art यानी कला से संबंधित साथियों महत्वपूर्ण वीडियो पे प्रश्न किया। जो वीडियो है साथियों इसमें आपको लगभग चालीस पैंतालीस क्वेश्चन लगभग लगभग मिलेंगे। कितने क्वेश्चन होंगे साथियों? तो पैंतालीस क्वेश्चन होगा, चालीस से पैंतालीस क्वेश्चन। तो सारे क्वेश्चन जो है मिक्स क्वेश्चन है। उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आएंगे साथियों। तो वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को आप लाइक करेंगे, दोस्तों के पास शेयर करेंगे। चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। जो पहला प्रश्न है आपका आज का स्क्रीन पर, पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग के लेखक कौन है? पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग के लेखक कौन है? आनंद कुमार स्वामी है, काल खांडवाला है, हेनरी मूर है, स्टेला कैम्ब्रिज है। तो पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग के लेखक कौन है? तो कौन हो जाएंगे देखिए साथी यहाँ पे, तो राइट आंसर आपका क्या बनेगा? तो काल खांडवाला हो जाएगा। कौन हो जाएंगे? काल खांडवाला। पहाड़ी मिनिएचर पेंटिंग के जो लेखक थे काल खांडवाला थे। अगला है आपका, संगीतकारों की मुखाकृतियां के लिए प्रसिद्ध कौन है? डी पी राय चौधरी, संकोच चौधरी, हिरण्यम राय चौधरी या सरवरी राय चौधरी। संगीतकारों की मुखाकृतियां के लिए जिम्मेदार कौन है साथियों आपका? संगीतकारों की मुखाकृति की रचना किसकी है? तो ये सरवरी राय चौधरी की रचना थी। अगला है, निम्नलिखित में से बाबरनामा की सचित प्रतियां प्रतियां किसने तैयार करवाई? निम्नलिखित में से बाबरनामा की जो सचित प्रतियां किसने तैयार करवाई? शाहजहां, जहांगीर, अकबर या औरंगजेब। तो किसने कराए थे साथियों बाबरनामा की सचित प्रतियों का चित्रण? तो अकबर के द्वारा कराई गई थी। हुमायूं के समय बनना स्टार्ट हुआ था, अकबर के समय में पूर्ण हो गया था। हाशिया बनाकर चित्रण करना, हाशिया बनाकर चित्रण करना किस शैली का विशेषता है, किस शैली का प्रभाव? राजपूत शैली, फारसी शैली, जैन शैली या इनमें से कोई नहीं। तो बहुत कम समय में आपका रिवीजन कराया जाता है साथियों। तो चैनल एक ऑनलाइन क्लास के साथ आप जुड़े रहिए। नए ये चैनल आपका है, आपका हर सहयोग, हर प्यार, हर दुलार आपको इस चैनल को चाहिए। हर संभव इसे आगे बढ़ाने का आप प्रयास करिए। तो चलते हैं साथियों चार नंबर पे। तो चार नंबर का जो हाशिया बनाकर चित्रण किया जाता है तो वो फारसी शैली में किया जाता है। किसमें साथियों किया जाता है? तो फारसी शैली में ना। अगर मुगल होता तब भी सही होता, फारसी तब भी सही है। ठीक। अगला आपका, एलोरा में इंद्र सभा के नाम से किस गुफा को जाना जाता है? एलोरा में इंद्र सभा के नाम से किस गुफा को जाना जाता है? गुफा नंबर तेरह, गुफा नंबर चौदह, गुफा नंबर बत्तीस, गुफा नंबर तैंतीस। एलोरा में इंद्र सभा के नाम से किस गुफा को जाना जाता है? तो इंद्र सभा के नाम से कौन सी गुफा को जाना जाता है? तो बत्तीस नंबर की जो गुफा है एलोरा में है, इसे इंद्र सभा के नाम से जाना जाता है। फिलिप्पो टोमसो मेरोनेटी कौन थे? भविष्यवाद का घोषणा पत्र निर्माता थे, घनवाद घोषणा पत्र निर्माता थे, भाववाद का घोषणा पत्र निर्माता थे या अभिव्यक्तिवाद का घोषणा पत्र निर्माता थे? फिलिप्पो टोमसो मेरोनेटी कौन थे?
तो कौन थे साथी ये? तो भविष्यवाद के घोषणा पत्र के ये निर्माता थे। अगला है एक डच ड्राफ्ट्समैन, एक डच ड्राफ्ट्समैन कलाकार एवं प्रिंटमेकर, डच और ड्राफ्ट्समैन थे, कलाकार थे तथा क्या थे? प्रिंटमेकर। प्रसिद्धकृत तीन गायक किसके द्वारा बनाया गया ना? तो राफेल के, विसेंट वान गॉग के, रेम्ब्रा के या सल्वाडोर डाली के। तो तीन गायक आपको बताना है कि तीन गायक जो है किसकी ये रचना थी ना। तो किसकी रचना थी साथी ये तीन गायक? तो तीन गायक जो रचना थी ये रेम्ब्रा की थी। किसकी थी? रेम्ब्रा के तीन गायक। ये ड्राफ्ट्समैन थे, कलाकार थे, प्रिंट मेकर भी साथ साथ में थे रेम्ब्रा। तो तीन गायक रचना इन्हीं की है। अगला है बैल की प्रसिद्ध आकृति मोहनजोदड़ो में किस रूप में मिलती है? बैल की, किसकी? बैल की पूछ रहा है। पाषाण शिल्प में, भित्ति चित्र में, ताम्र मोहर में, टेराकोटा शिल्प में। तो बैल, बैल की जो एक आकृति मिली है मोहनजोदड़ो से मिली है, तो कैसे चीज से वो बनी थी वही पूछ रहा है आपको। तो किससे बनी थी? तो टेराकोटा शिल्प बनी थी। मोहनजोदड़ो से प्राप्त नृत्यांगना की मूर्ति की लंबाई क्या है? दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर, आठ दशमलव दो सेंटीमीटर, बारह दशमलव पाँच सेंटीमीटर, नौ दशमलव तीन सेंटीमीटर। तो कितनी थी? दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर थी। सनराइज इम्प्रेशन का चित्रकार कौन था? सनराइज इम्प्रेशन का चित्रकार कौन है? Claude Monet, Edouard Monet, Paul Gauguin, Vincent van Gogh. Sunrise impression तो किसकी रचना थी साथी ये? ये जो रचना थी सनराइज इम्प्रेशन, ये क्लोद मोने की रचना थी। कौन सा कलाकार अपने स्टील के बर्तनों से बने इंस्टॉलेशन कार्य के लिए प्रसिद्ध है? इनमें से कौन सा कलाकार है साथियों जो अपने स्टील बर्तन के लिए, स्टील बर्तन से बने इंस्टॉलेशन कार्य के लिए प्रसिद्ध है ना? स्टील के बर्तन जो होते हैं उन्हीं से इंस्टॉलेशन बनाता तो प्रसिद्ध है। तो अंतुल डोडिया है, विवान सुंदरम है, सुबोध गुप्ता है, यह है आपके चित्तन उपाध्याय। तो कौन हो जाएंगे यहाँ पे इंस्टॉलेशन कार्य बनाने जो स्टील के बर्तनों से बनाते थे? तो सुबोध गुप्ता थे। कौन थे साथियों? तो सुबोध गुप्ता जात के बनिए थे, बनिए जो है बर्तन का व्यापार करते हैं, तो इसीलिए इंस्टॉलेशन का कार्य बर्तनों से करते थे। इनमें से किस चित्रकार का ओलियोग्राफ से संबंध है? इनमें से किस चित्रकार का ओलियोग्राफ से संबंध है? राजा वर्मा का, नंदलाल बोस का, अवनीनाथ टैगोर का या गणेश पाइन का? तो कौन ना, तो कौन से कलाकार हैं जिनका ओलियोग्राफ से संबंध है? साथ में बारह नंबर पर देखिए तो राजा रवि वर्मा का संबंध है ओलियोग्राफ से। ओलियोग्राफ पेंटिंग कहाँ लगाए थे ये? तो महाराष्ट्र में घाटकोपर के लगाए थे ना। तो तैल रंग से चित्रकारी सबसे पहले कौन करते थे? तो राजा रवि वर्मा ही करते थे। अगला है अधिकांश जो हिंदू देवी देवताओं के जो चित्र हैं इन्हीं के द्वारा बनाए हुए हैं, साथ में सबके घर में है। कला में संतुलन है, संपूर्ण भाव जो कृत्य में परिलक्षित होती है, कृत्य में गति की अनुभूति होती है, कृत्य में अस्थायित्व का भाव, कृत्य में स्थान संरचना का तरीका। तो कला में संतुलन क्या है? तो क्या हो जाएगा? कृत्य में अस्थायित्व का भाव होगा।
फैलेट क्या, फैलेट का प्रयोग डैश डैश में किया जाता है? तो ये क्वेश्चन दो हज़ार इक्कीस में भी पूछा गया था साथियों, डिजाइन में, चित्रकला में, मूर्तिकला में या टेक्सटाइल में। तो फैलेट का प्रयोग, तो फैलेट का प्रयोग किसमें, चित्रकला के लिए इसका किया जाता है। फैलेट जो होता है एक एक प्रकार से बर्तन आप मान लीजिए, जिसमें धर के रंगों को मिक्स करके मिलाकर फिर चित्रकारी को किया जाता है, पेंटिंग किया जाता है। तो फैलेट एक बर्तन मान लीजिए, प्लेट टाइप में आता है। Government school of art Calcutta की स्थापना किस वर्ष हुई थी? अठारह सौ चौंसठ में, अठारह सौ बहत्तर में, अठारह सौ अड़सठ में, अठारह सौ सत्तर में। गवर्नमेंट स्कूल ऑफ आर्ट की स्थापना पूछ रहा है, तो कब हुआ था साथियों गवर्नमेंट स्कूल ऑफ आर्ट की स्थापना? चारों में से आंसर देके कमेंट करते हुए उम्मीद है कि आप नोट डाउन भी कर रहे होंगे, कॉपी पेन लेके बैठे होंगे साथियों, और हर प्रश्नों का आंसर भी आप दे रहे होंगे जवाब के माध्यम से साथियों, कमेंट के माध्यम से। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अठारह सौ चौंसठ हो जाएगा। मेघदूत चित्र श्रृंखला का चित्रकार कौन है? मेघदूत चित्र श्रृंखला है मेघदूत, तो किसने इसको बनाया है? सुधीर खस्तगीर, हरिहर लाल मेड़, मदन लाल नागर, नित्यानंद महापात्रा। मेघदूत तो किसकी रचना हो जाएगी मेघदूत साथियों? तो कमेंट करते रहिए आपकी। ये हरिहर लाल मेड़ की रचना थी मेघदूत। अगला है, मधुबनी चित्रों में किस प्रकार के रंगों का प्रयोग किया जाता है? जो मधुबनी चित्र है इनमें किस प्रकार के रंगों का प्रयोग किया गया है? रासायनिक, प्राकृतिक, जल या इंद्रधनुष। तो मधुबनी चित्र की बात कर रहा है, तो कैसे रंग प्रयोग हुए हैं साथियों? तो मधुबनी चित्रों में प्राकृतिक रंगों का प्रयोग किया है। तो मधुबनी जो है बिहार क्षेत्र में मधुबनी चित्रकारी की जाती है साथियों। अगला है, मार विजय की मूर्ति अजंता की किस गुफा में है? मार विजय की मूर्ति है, क्या है ये? मूर्ति है, अजंता में है और गुफा संख्या पूछ रहा है, अजंता में है, किस गुफा में है? गुफा संख्या दो, गुफा संख्या एक, गुफा संख्या सत्रह, गुफा संख्या छब्बीस। मार विजय तो किस गुफा में मार विजय साथियों? तो मार विजय का जो चित्रण हुआ है अजंता में, तो गुफा संख्या छब्बीस में हुआ। किसमें हुआ है? छब्बीस में। अपनी कृतियों में बिंदी का प्रयोग कौन करता है ना? बिंदी, देखिए एक बिंदु है और बिंदी है, इस चीज को देखना है ध्यान से। ये बिंदी पूछ रहा है, बिंदु नहीं पूछ रहा है, बिंदी। सुबोध गुप्ता, अंजू डोडिया, भारती खेर, रियाज कोमो। तो कौन हो जाएंगे यहाँ पे साथियों? तो भारती खेर थे जो अपने चित्रों में बिंदी का प्रयोग करते थे। आयल कलर में बाइंडर किस तरह प्रयोग किया जाता है? एक्रेलिक बाइंडर के रूप में, लिसेंड आयल में, टारपिन आयल में या फेविकोल के रूप में। तो किसके रूप में प्रयोग किया जाता है साथियों आयल कलर में बाइंडर?
तो किसके रूप में? तो ये लिसिन ऑयल के रूप में ऑयल कलर में बाइंडर मिलाया जाता है, लिसिन ऑयल के रूप में। बांग्लादेश का जन्म शीर्षक चित्र डैश डैश द्वारा बनाई गई है। बांग्लादेश का जन्म शीर्षक चित्र के के हैबर द्वारा, राम कुमार द्वारा, के एस आरा द्वारा या एन एस बेंद्रा। तो बांग्लादेश का जन्म शीर्षक चित्र तो किसके द्वारा बनाया गया था साथियों बांग्लादेश का जन्म शीर्षक? कमेंट करिए आप आंसर। तो के के हैबर के द्वारा। अजंता गुफाओं की अनुकृतियां किसने तैयार की? वीरेश्वर सेन, ललित मोहन सेन, असित कुमार हलदार, सुधीर रंजन खसगे। अजंता गुफाओं की अनुकृतियां किसने बनाया है? तो चार ऑप्शन आपके सामने देखिए, यहाँ पे कौन हो जाएंगे? तो असित कुमार हलदार थे जो अजंता गुफा की अनुकृतियां तैयार कराए थे, तैयार किए। तराशे गए चमकीले हथियार के औजार कहाँ प्रयोग किए जाते हैं? जो तराशे गए चमकीले हथियार थे, ये औजार थे, क्या थे औजार थे, इनका प्रयोग कहाँ पे हुआ था? पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल, ताम्र। तो यानी तराशे गए हथियार और चमकीले हथियारों का प्रयोग किस काल में किया गया था? तो किस काल में किया गया है साथियों? तो इसका जो प्रयोग किया था नव पाषाण काल में किया गया था। तराशे गए चमकीले हथियारों का प्रयोग नव पाषाण काल में हुआ था। इनमें से किसने मीराबाई भित्ति चित्र चित्रित किया था? विनोद बिहारी मुखर्जी, नंदलाल बोस, असित कुमार हलधर, के जी सुब्रमण्यम। तो किसके द्वारा बनाया गया था साथियों मीराबाई भित्ति चित्र? तो किसके द्वारा बनाया गया था? तो ये बनाया गया था आपका नंदलाल बोस के द्वारा। तो भित्ति चित्र देखकर कई लोग तो विनोद बिहारी मुखर्जी लगाएंगे, लेकिन नहीं, यहाँ पे नंदलाल बोस थे जो मीराबाई भित्ति चित्र बनाए थे। कला विमर्श पुस्तक के संपादक हैं। कला विमर्श पुस्तक है, क्या है पुस्तक? इसके संपादक पूछ रहा है कौन है? प्रयाग शुक्ल, विनोद भारद्वाज, ज्योतिष जोशी, अवधेश मिश्र। कला विमर्श पुस्तक तो किसकी रचना थी साथी है कला विमर्श पुस्तक? कमेंट करिए आप लोग जरा। तो ये अवधेश मिश्र की रचना थी। एम एफ हुसैन द्वारा निर्मित महाभारत श्रृंखला के चित्रों का सतह क्या है? जो एम एफ हुसैन द्वारा महाभारत श्रृंखला पर चित्र बनाए थे ना, तो उसकी सतह की बात करें कि सतह कैसा था? रेशम का कपड़ा था, लकड़ी के फलक थे, कैनवास था या हस्त निर्मित कागज था? तो क्या था, एक कमेंट आपको बन करना है कि एम एफ हुसैन द्वारा महाभारत श्रृंखला के चित्र बनाए गए थे तो कैसे जगह पर बनाए थे, तो किस पर वो बनाए थे? तो कैनवास पर बनाए थे। देव प्रसाद राय चौधरी एक भारतीय मूर्तिकार, चित्रकार एवं संस्थापक अध्यक्ष रहे, तो कहाँ के? कलकत्ता समूह के, ललित कला अकादमी के, Kala Bhavan Shanti Niketan, National Gallery of Modern Art के। तो कहाँ से थे साथियों देवी प्रसाद राय चौधरी? मूर्तिकार, चित्रकार एवं संस्थापक अध्यक्ष कहाँ के थे? तो यही आपको बताना है कहाँ से थे ये। तो ये ललित कला अकादमी जो थी यहाँ पे ये क्या थे? मूर्तिकार, चित्रकार, डैश डैश और संस्थापक अध्यक्ष भी रहे ललित कला अकादमी में। अजंता की चैत्य गुफाओं का उद्देश्य क्या था? आवास हेतु, पूजा हेतु, खरीदारी हेतु, व्यापार हेतु। अजंता की जो चैत्य गुफा इसका प्रयोग किया है। तो अजंता में कुल कितनी गुफाएं साथियों अजंता में? तो अजंता में कुल तीस गुफाएं। कितनी गुफाएं साथियों? तीस। अजंता की बात करें, अजंता कहाँ है? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र औरंगाबाद में तीस गुफा है यहाँ पे। तो जो चैत्य गुफा होती है साथियों तो पूजा हेतु होती है। किसके लिए प्रयोग की जाती है? तो पूजा हेतु इनका चैत्य गुफा का प्रयोग है। तो यहाँ पे बिहार गुफाएं होती हैं। किस क्या होती हैं? बिहार। तो बिहार गुफाएं जो प्रयोग होता है ये आवास हेतु होता है, रहने के लिए, जिसे संघाराम भी कहा जाता है। ठीक, उम्मीद है कि आपको पता हो गया होगा और समझ भी दार हैं, समझते भी हैं। तो मुगल काल में जानवरों और पक्षियों के चित्रण का विशेषज्ञ कौन था? मुगल काल की बात कर रहा है, जानवर और पक्षी का चित्रण करने में जिसे विशेषता हासिल कौन था? इस उस्ताद इख्तियार खान, उस्ताद मंसूर, उस्ताद नासिर, उस्ताद बहराम। तो जानवर और पक्षी का चित्रकार तो किसे माना जाता है साथियों जो सबसे बेस्ट था मुगल काल में? तो आपके उस्ताद मंसूर थे। पशु पक्षी और पुष्प चित्रण के लिए उस्ताद मंसूर फेमस थे। मिस्किन भी था पक्षी चित्रकार के लिए, लेकिन वो पक्षी के थे। तो ये जो पशु पशु और पक्षी और पुष्प तीनों के लिए मंसूर था ना। जहांगीर के काल का चित्रकार था। जहांगीर से एक दो नंबर के चित्रकार के रूप में गिनते थे, अबुल हसन को नंबर एक रूप में। तो इसे कितने में? तो दो में इसकी गिनती होती थी। पहले पे जो होता था अबुल हसन आता था। कौन आता था? अबुल हसन। ठीक, अगला है, भारत में लघु चित्रों के जनक के रूप में किसे माना जाता है? लघु चित्रों के जनक के रूप में किसे भारत में जाना जाता है? राजपूत, मुगल, जैन, पाल। किसे जाना जाता है साथियों राजपूत में? उस न तो यहाँ पे देखिए, भारत में लघु चित्रों के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तो हो जाएंगे आपके पाल। पाल वंश जो होता है आपका पूर्वी से संबंधित है, पूर्वी बंगाल से ही पाल वंश बंगाल, बिहार, नेपाल में था। तो यहीं से ही लघु चित्रों का कार्य शुरू हुआ था पाल से। ठीक, राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली की पत्रिका है। राष्ट्रीय ललित कला अकादमी नई दिल्ली की पत्रिका क्या है? समकालीन कला, कला दीर्घा, कला त्रैमासिक, कला वार्ता। जितना ही रिवीजन करेंगे उतनी ही ज़बरदस्त बेस्ट परफॉर्मेंस आपकी तैयारी होगी। एग्जाम हॉल में कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो थर्टी वन पे देखिए तो यहाँ पे समकालीन कला जो ललित कला अकादमी नई दिल्ली द्वारा इसका प्रकाशन होता है समकालीन कला का।
अकबरनामा अकबर का अधिकृत जीवन परिचय है। जो अकबरनामा है अकबर का अधिकृत जीवन परिचय है, जो डैश डैश द्वारा चित्रित किया गया है। चित्रण की बात करें, लिखने की बात नहीं करें, चित्रित चित्र बनाने पे, यानी कि अकबरनामा पर चित्रण किसने किया है, चित्र किसने बनाया है? बिशन दास, विचित्र, अबुल हसन या बसावन। तो अकबर का समय का जो फेमस कलाकार है वो है किया होगा अकबरनामा पे चित्रण। तो देखिए यहाँ पे बत्तीस नंबर पे क्या हो जाएगा साथियों, तो बसावन किया था। कौन किया था? बसावन। अकबरनामा पर जो चित्रण कार्य किया था तो बसावन किया था। Black pages of the Indian Republic चित्र श्रृंखला के चित्रकार हैं। Black pages of the Indian Republic इस चित्र श्रृंखला इस पर किसने बनाया? Ranveer Singh Bisht, Jai Krishna Agarwal, S G Shrikhande, Dinkar Kaushik. तो किसने बनाया था साथियों? तो रणवीर सिंह बिष्ट। अगला, शकुंतला किसका प्रसिद्ध चित्र है? शकुंतला किसका प्रसिद्ध? के एस कुलकर्णी का, राजा रवि वर्मा का, विकास भट्टाचार्य का, कृष्ण खन्ना का। शकुंतला, तो शकुंतला किसकी रचना थी साथियों? शकुंतला कमेंट करिए आप लोग जरा। तो राजा रवि वर्मा की रचना थी। भारतीय कला के हस्ताक्षर पुस्तक के लेखक कौन है? भारतीय कला के हस्ताक्षर पुस्तक है, इसके लेखक कौन है? ज्योतिष जोशी, आनंद कृष्ण, सुनीता चोपड़ा, राय कृष्णदास। तो कौन हो जाएंगे साथियों? तो ज्योतिष जोशी थे भारतीय कला हस्ताक्षर पुस्तक के लेखक। कंपनी शैली का चित्रकार कौन है? कंपनी शैली का चित्रकार इसमें देख के बताना है कौन है। Christ Christopher Cattle, Alice Cattle, Newly Tuli, Tilly Cattle. तो कंपनी शैली से संबंधित कलाकार इसमें से कौन है साथियों? तो यहाँ पे जो है वो टिली कैटल एक कंपनी शैली के कलाकार हैं। नहीं, ईश्वरी प्रसाद भी थे यहाँ पे। इनमें से कौन मूर्तिकार हैं? यस जी श्रीखंडे, दिलीप दास गुप्ता, सरोज गोगीपाल, मदन लाल नागर। मूर्तिकार की पूछ रहा है कि इनमें से कौन मूर्तिकार है चारों में से। तो कौन मूर्तिकार है साथ यहाँ पे? तो यस जी श्रीखंडे, खंडे खंड, मूर्ति को खंड खंड टुकड़े करके बनाते हैं श्रीखंडे। तो ये क्या थे? मूर्तिकार थे, खंडे खंड। पहाड़ी लघु चित्र शैली के चित्रों को किस मूल नाम से जाना जाता है? पहाड़ी लघु चित्र शैली के चित्रों को किस मूल नाम से जाना जाता है? तो राजपूत चित्र से, लोक चित्र से, शास्त्रीय चित्र से, जंगली चित्र से। तो क्या हो जाएगा साथियों? तो पहाड़ी जो लघु चित्र थे इसे राजपूत चित्र के नाम से जाना जाता है। अब बसोली को बसोली को लोक शैली के नाम से, बसोली शैली जैसे लोक शैली से संबंधित लोक चित्रकला से। तो आगे बढ़ते हैं।
इनमें से कौन सा रंग द्वितीयक रंग समूह का नहीं है? द्वितीयक रंग समूह का नहीं है। बैगनी है, नारंगी है, पीला है, हरा है। द्वितीयक रंग समूह का रंग नहीं है। तो क्या हो जाएगा साथियों, जो द्वितीयक रंग समूह का नहीं है तो पीला। जो प्राथमिक रंग होते हैं उन्हीं को मिलाकर द्वितीयक रंग बनाया जाता है। तो आपका जो पीला रंग है साथियों न लपनी, लाल, पीला, नीला, तो ये पीला जो रंग होता है ये प्राथमिक रंग होता है, ये द्वितीयक रंग नहीं। लेकिन बैगनी, नारंगी, हरा ये द्वितीयक रंग है। प्राथमिक रंग को मिलाने से द्वितीयक रंग बनता है। एस ब्रिद लाइव किसकी आत्मकथा है? P V Singh, Satish Gujral, to Venkat, Jogendra Chaudhary. S breath with life तो किसकी रचना थी साथ में? तो सतीश गुजराल की रचना थी। भारत में पाषाण काल डैश डैश तक माना जाता है, दो हज़ार ईसा पूर्व, चार हज़ार ईसा पूर्व, छह हज़ार ईसा पूर्व या एक हज़ार ईसा पूर्व। तो कब की थी साथियों? देखिए यहाँ पे, तो क्या राइट आंसर बनेगा? तो छह हज़ार ईसा पूर्व की रचना थी, मध्य पाषाण काल का जो समय था। सत्रह सौ तीस ईस्वी में रचित गीत गोविंद के साथ ही डैश डैश के उद्भव मानते हैं, बसोली शैली, मुगल शैली, कुल्लू शैली, राजपूत शैली। तो गीत गोविंद के चित्र के साथ ना, तो कहाँ जाएगा साथियों, कहाँ जाएगा? तो गीत गाना बस करिए, गीत गाना बस करिए। तो गीत गोविंद के जो चित्र बने थे बसोली में बने थे। तो एक होता है रस मंजरी, तो रस पीना बस करिए, तो उसका भी बसोली होता है। गीत गाना बस करिए बसोली होता है। ठीक। पाल शैली के अंतर्गत चित्रित होने वाला ग्रंथ कौन सा है? पाल शैली के अंतर्गत जय जय धवल, महाधवल, पादकड़ितम, अष्ट सहस्त्रिक प्रज्ञा पारमिता। तो पाल शैली के अंतर्गत क्या आएगा यहाँ पे? तो यहाँ पे जो अष्ट सहस्त्रिक प्रज्ञा पारमिता आएगा पाल शैली के अंतर्गत आएगा। अगला है और आज का आखिरी और लास्ट क्वेश्चन है, एलोरा की गुफाएं किसने बनाई? पल्लव, चालुक्य, सातवाहन या राष्ट्रकूट? एलोरा की गुफाएं किसने बनाए थे? तो किसके द्वारा बनाए गए थे एलोरा साथियों? तो एलोरा जो है राष्ट्रकूटों द्वारा बनवाई गई थी। तो ये रहे साथियों आज के मोस्ट इम्पॉर्टेंट चौवालीस क्वेश्चन। उम्मीद है कि सारे प्रश्न आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे साथियों ना। तो वीडियो अगर एक बार दो बार देखेंगे तो पूरा एकदम वीडियो क्लियर हो जाएगा, समझ में आएगा आपको, एकदम कंठस्थ हो जाएगा, आपका याददाश्त अच्छी तरीके से हो जाएगा। तो परीक्षा हॉल में कोई दिक्कत आपको कोई परेशानी होने वाली नहीं है साथियों। ठीक, तो अगर वीडियो प्रश्न अच्छे लगे हों तो आप वीडियो को प्यारा सा लाइक करेंगे साथियों। ठीक, दोस्तों के पास शेयर करेंगे ताकि वो लोग भी इस निःशुल्क क्लास का लाभ उठा सके साथियों। और जो नए व्यूअर्स जो अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब, चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब करें। तो दीजिए इजाज़त, लेता हूँ आपसे विदा। जब नेक्स्ट क्लास आपके बीच लेके आऊँगा तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद साथियों।